तो दोस्तों जी हाँ, एक बहुत ही बेहतरीन TalkBack का अपडेट आया है। आपको पता होगा तीन चार दिन पहले एक बहुत ही ज्यादा बड़ी दिक्कत TalkBack की एक अपडेट में आ गई थी, जो तीन एमबी का अपडेट था। स्वाइपिंग इशू इतना ज्यादा हो रहा था भैया, मतलब TalkBack से तो हम ऐसी चीज एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते थे। तो यहाँ पर TalkBack की एक अपडेट मेरे पास आई है, उसमें ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। और भी यहाँ पर बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें आई हैं, कुछ निराश करने वाली हैं, कुछ अच्छी हैं। और यहाँ पर ये अपडेट मेरे को मिला है redmi के नोट 11 में, जिसमें कि एंड्रॉइड 12 चल रहा है, है ना। तो यहाँ पर मैंने आपको अलग-अलग फोन्स के बारे में जानकारी देने की कोशिश की है, इसलिए यहाँ पर अलग-अलग फोन्स पर मैं वीडियो ला रहा हूँ। लावा के बारे में जानकारी मिल चुकी है, redmi के बारे में आपको मिल चुकी है, सैमसंग के बारे में मैंने हल्की सी बात की है, ओप्पो वीवो में भी आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी, ताकि आपको हर फोन की नॉलेज होनी चाहिए कि किस किस फोन में TalkBack किस प्रकार परफॉर्म करता है। और भी मैंने आपको बहुत कुछ बताया क्या फीचर्स में आए हैं और कितना फास्ट स्लो है पहले से, और यहाँ पर ये स्पेल चेक वाला फीचर काम कर रहा है या नहीं। और एक और खुशखबरी है कि मोस्टली फोन्स में लगभग 75% फोन में TalkBack का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है 13.1। तो वीडियो कुल मिलाकर बहुत ही अच्छा है, मसाला इसके अंदर है भैया, इकट्ठी वीडियो है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक देखना, आपको सब कुछ जानने को मिलेगा। वीडियो में लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए, लाइक जरूर कर दीजिएगा। और गाइस सभी तक वीडियो पहुंचनी चाहिए, क्योंकि हम आपके लिए अलग-अलग फोन्स लाते हैं, उस पर रिसर्च करते हैं, फिर वीडियोस लाते हैं, ताकि आपको हर चीज की नॉलेज हो। तभी इतनी इतनी वीडियोस आती है एक TalkBack की अपडेट पर ही, ताकि आपको अलग-अलग फोन्स के बारे में जानकारी मिले कि क्या चल रहा है, कैसे किस फोन में। तो आपके लिए रिसर्च करते हैं, आपके लिए मेहनत करते हैं, तो आपको बस शेयर करना है वीडियो को और सब्सक्राइब करना है चैनल को, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, अभी जो यहाँ पर मेरे फोन में TalkBack का वर्जन चल रहा है वो 13.0 है, है ना। देखते हैं,
TalkBack menu. System actions. Text to speech. TalkBack settings.
TalkBack setting open करेंगे,
TalkBack. Tutorial and help. Advanced setting. Open TalkBack. Stop. Open TalkBack at the Play Store. Current TalkBack version. 13.0. Window TalkBack settings.
है ना, 13.0 वर्जन इसमें चल रहा है। तो यहाँ पर हम इससे ही डायरेक्ट ओपन करते हैं और अपडेट करेंगे इसको। हमारे लावे में जो है 13.1 है,
Play Store. What's new? What's update? Button.
Update करते हैं।
Uninstall.
तो दोस्तों अभी ये चंद सेकंड्स में अपडेट होगा, तो हम अपडेट करते हैं, उसके बाद आपसे बात करते हैं। सो गाइज अपडेट करते हैं, यहाँ पर हमारे पास ट्यूटोरियल आ गया है, है ना, जो पेज वन ऑफ सिक्स वाला ट्यूटोरियल है, इसके बारे में हम सभी जानते हैं, मैं दिखा भी चुका हूँ।
To make editing easier, you can now get next button. Close.
क्लोज करेंगे इसको,
Close tutorial on top. Stay in tutorial. Close.
तो हमने क्लोज कर दिया है।
Play Store.
तो अब हमारा TalkBack फाइनली अपडेट हो चुका है।
Device.
सो गाइज यहाँ पर ये मेरा फोन एंड्रॉयड 12 में चल रहा है, है ना, लेकिन यहाँ पर मैंने TalkBack सेटिंग में देखा तो जो रीडिंग कंट्रोल में एक्शन बटन है वो अभी तक भी मेरे को यहाँ पर इसमें देखने को नहीं मिला है। तो TalkBack सेटिंग में चलेंगे, लेकिन एक और बहुत बड़ी चीज़ यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रही है जो कि मैं बताऊंगा अभी।
Words. Carry. Talk back. Describe image. System action.
Text to speech settings. Talk.
TalkBack setting में चलेंगे, Reading control में चलते हैं,
Talkback set. Braille display. Braille keyboard. Braille. Automatically describe. Cover proximity sensor. Customize menus. Cus- customize reading controls to use the spell check.
customize reading control में चलेंगे। अब गाइज यहाँ पर आ, ये सारे ऑप्शंस हमको देखने को मिलते हैं।
Reading heading. Spell check. Jump.
और गाइज एक और चीज यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रही है, पहले यहाँ पर ये जो टिक बॉक्स टिक्ड पहले बोलता था ये, मतलब जो एलिमेंट्स होते हैं ना वो पहले आपको रीड करके बताता था कि यहाँ पर ये ऑप्शन टिक है या अनटिक है, लेकिन अब ये लास्ट में बोल रहा है। देखिए ये अपडेट करने के बाद यहाँ पर हो रहा है मेरे साथ, या हो सकता है पहले भी कुछ लोग के फोन में काम करता हो,
Spell. Re- spell check. Jump between misspelled words. Tick. Tick box.
है ना। यहाँ पर ये टिक टिक बॉक्स मेरे पास बाद में बोल रहा है, या हो सकता है ये एंड्रॉइड 12 में ऐसा हो, पहले से ही हो, या एंड्रॉइड 10 में जो है इस तरह से बोलता हो टिक बॉक्स पहले। तो यहाँ पर ये TalkBack का कुल मिलाकर लेटेस्ट अपडेट में ऐसा हो गया है कि आपके एलिमेंट्स बाद में बोलेगा।
Characters. Read one character.
Spell check तो ऑन है, इसमें मिला ही है, लेकिन यहाँ पर किसी भी प्रकार का एक्शन Button नहीं आया है।
Words. Line. Words.
देखते हैं,
Characters. Accessible. Scroll. Audio. Spoke. Speech rate. Default. Containers. Windows. Links. Control. Headings. Paragraph. Lines. Words. Characters.
है ना, तो किसी भी प्रकार का यहाँ पर एक्शन बटन हमको रीडिंग कंट्रोल में देखने को नहीं मिल रहा है। तो एक तो ये चीज यहाँ पर मेरे को देखने को मिली है। एक और चीज यहाँ पर मेरे को मिला है, Customise reading talk back menu.
Navigate up. Button. Customize talkback menu. Action.
अब यहाँ पर गाइज आपको स्पेल चेक वाला ऑप्शन यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है,
Spelling suggestions shows when the cursor is on a misspelled word. Tick. Tick box.
तो यहाँ पर ये टिक है। अब इससे होगा क्या, यहाँ पर जब आपका कर्सर किसी मिसस्पेल वर्ड पर होगा तो यहाँ पर आपको TalkBack मेन्यू में स्पेलिंग सजेशंस देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पर अब TalkBack मेन्यू में ऐड हो गया। ये रीडिंग कंट्रोल में तो था ही, और अब साथ ही साथ ये TalkBack मेन्यू में भी ऐड हो गया है। तो एक ये चीज यहाँ पर मेरे को देखने को मिली है। और अब बाकी तो यहाँ पर देखा जाए तो इसमें और कुछ भी नहीं है नया, है ना, बाकी Same काम कर रहा है।
Custom. Sound. Customize. Star.
फास्ट स्लो की अगर बात करूं तो ये थोड़ा सा मतलब जैसा था पहले भी वैसे ही है, 19-20 का फर्क है, थोड़ा सा मेरे को स्लो लग रहा है 19-20 का।
Voice. Stop. O I know. G. Files.
अब एक और चीज यहां पर मैं आपको बताने जा रहा हूं, गूगल फाइल में चलेंगे।
Files. Internal.
ये देखिए यहाँ पर ये दिक्कत आने लग गई फिर से, जो मैंने लावा के फोन में बात की थी। बैक करेंगे,
Star Prime. Home screen one of one.
ये बोलता ही नहीं है जब हम कुछ ओपन करते हैं।
Two minutes. It's studio. Oh, files.
अब देखिए फाइल बोलेगा नहीं, ये देखिए ये ऐसी सी आवाज ध्वनि निकाल रहा है, लेकिन यहाँ पर इसको बोलना चाहिए था, तो यहाँ पर ये नहीं बोल रहा है।
Files. Audio. Videos.
तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर एक और आ गई है जो कि पहले नहीं आती थी, है ना। वॉल्यूम वाली देख लेते हैं, तो वॉल्यूम वाला भी सेम है, आपको फिंगर रखनी है स्क्रीन पे तभी आपका एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम कम ज्यादा होगा, है ना।
Audio 6.2. Internal storage 14 GB free. Save.
अब यहाँ पर हमने गूगल फाइल इसलिए ओपन किया है, अब हम Videos में चलते हैं।
Collections. Store. Internal. Save. Favorites. Show collect apps. 20.
Audio six. Audio.
तो अब गाइज़ यहाँ पर होता क्या था? प्रॉब्लम आपको पता है बहुत बड़ी आ गई थी, जो मैंने थोड़े टाइम पहले वीडियो बनाई थी, इसमें तीन चार एमबी की अपडेट आई थी, उसमें मैंने इस प्रॉब्लम के बारे में नहीं बताया था, लेकिन यहाँ पर आपको उस प्रॉब्लम के बारे में पता चला है। ये प्रॉब्लम थी कि गाइज़ यहाँ पर देखिए टुडे के बाद हम टुडे आता था, उसके बाद यहाँ पर गाइज़ हम स्वाइप करते थे तो ये टक्कर मारता था भैया, दीवार के साथ ढूंढ ढूंढ करता था, लेकिन यहाँ पर अभी बिल्कुल स्मूथली काम कर रहा है।
Odd two today. Odd. Today. Odd two today.
Today
Odd two zero today. Odd two zero SD.
बिल्कुल सही है
Show file act. Odd two zero SD card image.
है ना?
Odd two.
अब मैं ऑडियो में भी चल के दिखाता हूँ आपको, वीडियो में भी चल के दिखाता हूँ।
Five documents and uh, videos. Videos. Screen recorder twenty today. Screen re- screen re- screen re- Yesterday.
ये देखिए अच्छे से स्वाइप हो रहा है। येस्टरडे के बाद स्वाइप नहीं होता था,
Screen re- vid one screen. Yesterday. Vid, screen.
स्वाइप हो रहा है।
Screen re- screen record. Screen re- Thursday. Vid one.
थर्सडे के बाद स्वाइप नहीं होता था, स्वाइप हो रहा है। तो गाइज यहाँ पर ये बहुत बड़ी दिक्कत यहाँ पर हमको देखने को मिली थी, जिसकी वजह से मेरे को तो काफी अच्छा नहीं लगा था कि मतलब TalkBack इस तरह से कैसे कर सकता है।
Screen re- screen re- screen re-
लेकिन अब यहाँ पर ये बिल्कुल स्मूथली काम कर रहा है, है ना, आप इजीली इसका यूज कर सकते हो।
screen mon Screen mon.
अब मॉन के बाद देखते हैं, ये देखिए अच्छे से स्वाइप हो रहा है जैसे नॉर्मली पहले स्वाइप होता था।
Five hundred vid.
तो जो स्वाइपिंग इशू यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा था वो इस फोन में तो सॉल्व हो गया है, है ना। मैं यहाँ पर फिर से बता रहा हूँ, इस फोन में तो सॉल्व हो गया है।
Home screen one of one.
अब हो सकता है जिन फोनों को वो तीन एमबी का अपडेट मिला था उनमें अभी तक ना हुआ हो, लेकिन ये कंफर्म है कि उन फोनों में भी ये वो अपडेट आएगा और वो सॉल्व हो जाएगा, हो सकता है मिल भी गया हो। तो यहाँ पर ये TalkBack की कुछ प्रॉब्लम्स सॉल्व हुई हैं और यहाँ पर इसमें मेरे को एक्शन बटन नहीं देखने को मिला है, पता नहीं क्यों एंड्रॉइड 12 में तो देखने को मिलना चाहिए था, लेकिन शायद ये फीचर TalkBack धीरे धीरे रोल आउट कर रहा होगा। बाकी यहाँ पर और अपडेट्स तो दूं मैं अगर आपको, तो स्पेल चेक वाला इसमें भी काम कर नहीं रहा है, कंटेनर वाला फीचर मैं आपको समझा चुका हूँ, वॉल्यूम वाला भी इसमें इसी तरह से काम कर रहा है। तो गाइज यहाँ पर मैं आपको अलग अलग फोनों की वीडियोस बना के जरूर दे रहा हूँ, तो ओप्पो वीवो का भी आपको अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताइए कि अलग अलग फोन में TalkBack कैसे काम कर रहा है, है ना। और सैमसंग का क्या न्यूज है उसके ऊपर भी अगर आपको एक अलग से वीडियो चाहिए, सैमसंग के TalkBack में अपडेट कब आएंगे, क्यों नहीं आते, क्यों सैमसंग ने एक अलग TalkBack बनाया, अगर इस टॉपिक पर भी आपको वीडियो चाहिए आप कमेंट कर सकते हो, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो अलग अलग फोनों की जानकारी होना बहुत जरूरी है, इसलिए ये वीडियो अपलोड की जाती है TalkBack की एक ही अपडेट पर। आपको इतनी सारी वीडियोस इसलिए देखने को मिलती है ताकि आपको अलग अलग फोनों के बारे में जानकारी मिले और नॉलेज मिले। तो यही अपडेट्स निकल के आ रहे थे मेरे फोन में, तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग व्हाट्सएप से जुड़ सकते हो, फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप्स बनाए गए हैं तो वो भी जुड़ सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।